वड़ी खबर आ रही है दिल्लीतों जिते केजरीवाल सरकार दे सेहत मंत्री सतिंद्र जैन दियां मुश्कला लगातार वदियां जारीयाने ते लगातार इडी वल्लों उस दे नाल पुछगिच कीती जारी है जिहां इडी वल्लों लगातार उना ठिकाने ते चापे मारी कीती जारी है उना जगाहां ते चापे मारी कीती जारी है खास्ता और ते सेहत मंत्री सतिंद्र जैन दे कार दे विच भी चापे मारी कीती जारी है ता जो जिस तरीके दे नाल मनी लॉंडरिंग केज दे विच सति पुखता सबूत है एडी वल्लों एकठे कीते जानत होने होते दास दिये कि 5 सालां बाद यानिकी 2016 देविच सतेंद्र जैन जेड़े हुन की केजरीवाल सरकार देविच सेहत मंत्री ने होना दे खिलाफ मनी लॉंडरिंग मामले नू लेके एक फाइयार दर्ज कीती जान दिय जड़ा एडी वल्लों इस मामले दे विच कारवाई कीती जान दिया थे मनी लॉंडरिंग केस दे विच सतेंद्र जैन नू घिरफतार कर ले जान दा कॉल कता दी एक कंपनी दे विच एह मनी लॉंडरिंग केस जड़ा है दायर कीता जान दा क्योंकि उस समय सतेंद्र जैन दा हिस्सा या शिर उस कंपणी दे विच हुंदे ने ते उस तो बाद लगातार एहे मामला पंच साल लटकदा जानदा है ते हुन इडी वल्लों जड़ा है सतेंद्र जैन नो इस मामले दे विच कारवाई करदे हुए गरफतार कार लेया जानदा है वड़ी खबर आ रही है क हां लगपक तेन करोड रुपया कैश ते एक सो तेती सौने दे सिक्के जड़े ने सतेंद्र जैन दे करीबी दे करों ब्रामध होए ने लगातार एडी वल्लों इस सबंदी रेट्स कितिया जारिया ने मनी लॉंडरिंग केस दे विच जड़े वी जड़े इन्वाल्व ने उन्हादे टिकाने आते एडी वल्लों चापे मारी कीती जारिया थोन्वे दास दिया कि तेई मैं नूँ एडी वल्लों एक मामला दर्ज किता जानदा खेजरी वाल सरकार दा सेहत मंत्री सतेंद्र जैन उस मामले दे विच गिरफतार किता जानदा ते उस्तों बाद उसनों कोट दे विच राउज एविन्यू कोट जेडी दिल्ली दी कोट है उस्ते उना नूप पेश किता जांदा तो उस्तो बाद नो जून तक उना नूप पुलिस रिमांड ते याने की इडी दी रिमांड ते पुछगिच देले पेज दीता जांदा ते हुन एवी दसना जरूरी होएगा कि नो जून तक सतेंद्र जैन जेडे ने ओहो एडी दी कस्टिडी दे विच ने ते इस्तो पहला जैन दे वकील वल्लो अदालत अगे एहें मांग रखी गई सी एहें अपील कीती गई सी के जेडी वी पुछगिच होगी ओहो वकील नू सुनन दिया जेडिया हदा केड़े सवालात इडी दे अधिकारियां वल्लों सेतेंद्र जैन दे नाल कीते जानेगे उहो उना नू सुनाई नहीं देंगे क्योंकि एहें गुप्त रखेया जान दा सारा कॉंफिडेंशल होंदा तुसी की सवाल करते हो केड़े सवाल करते हो ताजो किसे नू बाहर पत सब्सक्राइब बनारी पगवनत सेमान वल्लों है मामला मीडिया देते आंदे वेच पुलिस देते आंदे वेच ले आज जानदा तो उस्तोबाद सब्सक्राइब विजे सिंगला नू जेल पे जवा दिता जानदा तो उस दो बाद हून गाली कीती जावेता दिल्ली सरका दास सेहत मंतरी ओ भी काफी विवादा देवेच चालदा प्याते एक मनी लॉंडरिंग केस मामले देवेच उसनू दिल्ली पुलिस वल्लों इडी वल्लों गिरफ्तार कीता गयते लगातार उस दे नाल पुछ गिच कीती जारी है सब तो पहला मैं तो अनू दास्दमा की केंदर सरकार यानि की केंदर दी पाजबा सरकार वल्लों पंजाब देविच जिस तरीके देनाल आमादमी पार्टी दी सरकार जेडिया ओ सत्ता देवेच ते उससे तरीके देनाल जेडा दिल्ली देविच आमादमी पार्टी सत्ता देवेच ते इनना दोना थामा ते विदानसबादियां उस ते प्रबाप आया जा सके पर केजरी वाल वल्लों अपने ट्वीटर दे विच एह भी लिखया गया है कि ओहों अपने जेडे मंत्री ने उन्हानूं हमेशा इस गल दे लई उत्साहत कर दे रहने इस गल दे लई ओ दस दे रहने कि कदी भी थोड़े जेल जाना पह सकता है कदी भी थोड़े ते कोई परचा दर्ज किता जा सकता है ते उन्हाने अपनी एक्जांपल भी दसी की ओना नू भी काफी तशद्ध दाश शिकार होना प्या उन्हान ते भी कई तरह दे मामले ने जड़े ओहों धर्ज कीते गए पर जिस तरीके दे प्रबारी वी बनाया गया हिमाचल चोना दे विच उना नूँ खास जिम्मेवारी दिती गई आमादमी पार्टी वलो ते हुन उना नूँ टार्गेट करन दे इलजाम जेडे ने केजरीवाल वलो लगाये जारे ने थो नूँ ते दास दिया कि मनी लॉंडरिंग केस नू ले पंज साला बाद क्यों एडी जड़ा है ओहो जागी है पंज साला बाद क्यों इस पूरे मामले ते कारवाई कीती जान दिया इस पूरे मामले ते उना वलो एक्शन लिया जान दा ते आनन फानन दे वे चोना दे जड़े सेहत मंत्री ने उना नू गिरफतार कीता जान दा इस वक्त दी सब तो वड़ी खबर एहे आ रही है कि 16 क्रोड रुपे दे लैन देन दे मामले दे चल दे ED वल्लों जड़ा मामला है ओ दर्ज कीता गया सी 16 क्रोड दा लैन देन होया है क्या है विदेशी जड़िया विदेशी क्रंशी विदेशी विच इनवाल्व देखन दो मिल दी पही है ते जे कॉल कता दी नीजी कंपणी दी गाल किती जावे है कि जड़ा ED वल्लों उस कंपणी दा नाम नशर नहीं कीता गया पर जड़िया सूत्रा तो सनु हुनता कि जानकारी मिल पा रही है कि कॉल कता तो एक कंपणी है जिस दे निर्देशक याने कि जिस दे डारेक्टर सतेंद्र जैन होंदे ने उस दे विच वड़े पदर थे व मैं नू सतेंद्र जैन नू गिरफतार किता जान दा तो उस दो बाद उसनू 9 जून तक ED कस्टडी दी विच रखे जान दा लगातार सवालां दा जड़ा सिल्सला जारी है पुछगिच सतेंद्र जैन नाल ED वल्लों कीती जारी है ते उन देखना एह होगा कि आउन वाले सम के सोने दे बरामध होए ने बहुत ही अचमबित करन वाला एह मामला एह फैसला है गया क्योंकि एक कर दे विच 30 करोड रुपया कैश पया होंदा है ते उस दो बाद 133 के सोने दे पाये जान देने ते अपने आप दे विच कई तरहां दे सवाल उठने लाजमी है ते हुण जेडे जेडे करीबियां ते सतेंदर जैन दे जेडना करीबियां ते इस एडी नू शक होंदा जा रहा है उनना ते लगातार छापे मारी अनना वल्लों कीती जा रही है सब तो पहला मैं तो नू सुनाना चाहूंगा अर्विंद केजरीवाल जेडे की दिल्ली दे मुख मं अपने ही कैबिनेट मंत्री नू कलीन चिट दे दिती गई है ते उनना वल्लों तरक दिता गया कि केंदर दी मोधी सरकार उनना नू टार्गेट कर रही है सब तो पहला था नू मैं ब्यान सुना देना अर्विंद केजरीवाल वल्लों लाइव होके एह जानकारी दिती गई आपको सबको नमस्कार आपको याद होगा मैंने कुछ महीने पहले कुछ महीने पहले ही बता दिया था कि केंद्र सरकार सत्यंद्र जैन को एक फरजी केस में गिरफतार करने वाली है मुझे बहुत ही विश्वस्निय सूत्रों से ये पता चला था कल उन्हीं सूत्रों से सूचना मिलिये कि अगले कुछ दिनों में केंद्र सरकार मनीश सिसोदिया को भी गिरफतार करने जा रहे गिया पता चला है कि केंद्र सरकार ने सभी जहांच एगंसी को मनीश सिसोदिया के खिलाफ कोई ना कोई फरजी केस तयार करने को काई जैसे इनोंने सतेंद्र जैन के खिलाफ फरजी केस किया है वैसे ये लोग मनीश जी के खिलाफ भी फरजी केस बना रहे है मुझे ऐसा लगता है कि सतेंद्र जैन और मनीश सिसोधिया को फरजी मामलों में जेल में डालके दरसल ये लोग दिल्ली में शिक्षा और स्वास्त के क्षित्र में जो अच्छे काम हो रहे हैं न उन्हें रोकना चाते हैं पर चिंता मत किजिए मैं ऐसा कभी नहीं होने दूँगा सभी अच्छे काम चलते रहेंगे मैं हमेशा कहता हूँ मुझे राजनीती करनी नहीं आती है मनीश को और सतेंद्र को जेल में डालने की पीछे इन लोगों की क्या राजनीती है मुझे नहीं पता मुझे समझ नहीं आता हूँ मुझे केवल यह पता है कि मनीश और सतेंद्र जैसे लोगों को जेल में डालने से केवल देश का नुकसान है अगर मनीश और सतेंद्र भरष्ट हैं तो फिर इमानदार कौन है खैर मेरी प्रधान मन्तरीजी से हाद जोड़ के विंती है यह एक एक करके जेल में डालने की बजाए आप आम आदमी पार्टी के हम सभी मन्तरियों और सभी M.L.S. को एक साथ जेल में डाल दीजे सारी जांच एगेंसी को बोल दीजे कि एक साथ सारी जांच कर ले आप एक-एक मंत्री को गिरफतार करते हो इसे जंता के कामें में बादा होती है अब सतेंद्र जैनची दिल्ली में कई और नए महला क्लेनिक बनवा रहे थे वो दिल्ली में पानी और बढ़ाने के लिए कई नए प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे थे यम्रा की सफाई पर काम कर रहे थे अब वो सारे प्रोजेक्ट्स धीमें पड़ जाएंगे जिस केस में उन्हें गिरफतार किया है आपने सब्सक्राइब कर रहे हैं उसकी जांच पहले ही सीबिया और इंकम टैक्स वाले कर चुके उन्हें कुछ नहीं मिला क्योंकि केस में केस तो फर्जी है उसमें कुछ है नहीं अब उसी केस की दुबारा जांच एडी कर रही है अरविन केजरिवाल के करीबी और सतेंदर जैन जिन पे एडी जांच कर रही थी और अरविन केजरिवाल कर तक उसे डिफेंड कर रहे आज उनके ठिकाने पर जो चापे पड़े हैं उसमें 133 सोने के सिक्के सोने के बिस्कुट और करीबन तीन क्रोड बे जो कैश मिला है ये दर्शाता है कि अर्विन केजरिवाल के जो गुर्गे थे सिटेंगर जैन उनके पास कितना काला धन हो सकता है अर्विन केजरिवाल जीजिए पूछना चाहते कि आपके इस काले धन में अर्विन केजरिवाल जी आपका कितना हिस्सा है आप उनको डिफेंड कर रहे थे आप यह एक कागची देख लिए हैं इसलिए आपको बताना पड़ेगा दिल्ली हो यह पंजाब जहां जहां आपकी सरकार है आपको लेंदर के अंदर भरस्ता चार के अंदर लिट्थ आपको आज बताना पड़े का इसमें कित्रा रखते हैं अपको नातिक ताकित जो उपर आज पत्पर रहने का कोई दिकार नहीं है अरुन के जिवाल को अजो तुरंट स्वीफा देना चाहिए तो साड़े नाल इस विले जोड़ चुके ने दिली तो बीजे पी दे सीनियर लीडर तेजिंदर पाल सिंग बगगा गलबात कर दे हो नाल बगगा जी पहला था सितेंदर जैन ते जड़ी कारवाई कीती गया हो उस ते उसनों लेके कई सवाल खड़े कीते जा रहे ने पहला था तुसी इस कारवाई नो किस तरह देख देख दे हो लगदा है जेड़ी चीजी वीडियो और पिच्छरा दे विच आ गई है उस तो बा सामने एक है जी और अर्विंद केजरी वाल थे पहला भी इस तरिक्का दे चीज़ा अगर कोई वी दे कार चापा बैंदा है ऐसे तरिकर दिखान दा है कि देखो जी मैं पेपर चेक कर ले ने और पहली बार नहीं तो अनुतियान हो गए कर दा मंत्री सीगा पहले जड़ी क अर्विंद केजरी वाल क्लीन चेट दे रहे ने सतेंद्र जैनू ते दूसरा होना वल्लों एक हा जा रहा है कि हमाचल दे इलेक्शन आन वाले ने तेस करके मोधी गौशी लिए ने बhandoड होना आनो टार्गेट कीता जा रहे है हुना दे मंत्रियान तार्गेट कीता जा रहा है इन्दे विच किनि की सच्चा ही हा क्योंकि इस तरह या क्जाब दे विच भी उठ़ दे रहे ने परिवार वाले शामिल साथ बार बार जदो नोटे सा जवाब नहीं दे सके तहां इडी ने जद जाँ चोई थी एडी रणों अरेस्ट किता उस्तु बद जद उन्हें अपने पर करीमिया दे एड्रस से उन्हा एड्रस से चापे पेने सारे चापे वीडियो कैमरे से नाल पे कोशिश की ती गई सी क्या लगदा थोनों कि सारा की चल्दा पर की राजनीती चल्दी पिए इस बारे ज़रूर जानना चाहांगे देखो अर्विंद किजरीवाल ना लगर मेरा कुछ है भी सी अगर बादी खिलाफ कुछ क्या विसी तो दिल्ली भी जोदी अगर वो कुमार विश्वास के लिए और सारी एक मिने दर अंधर है और एज़े किसे भी बंदे पंजामने लेन देना नहीं नहीं सी कि अर्विन के जरी वालों दंब दिखाना चांदे सी में लगता है वो दंब हाई कोट ने तोड़ देता है जो हाई कोट ने फैसला देता है और उस तुबाद बिल्कुल चुप होगे बैगे ने जी बगार ये सारा मनी लॉंडरिंग दा मामला चलदा पर हलाकि जडियां जा जा सकती है बिलियंस दे विच जा सकती है किस तरीके देना थानू लगदा दिखो आते जिवे जान चुई की पता लगेगा जिवे सोला क्रोड थी पहले ट्रांजेक्शन सा पता लगदा सी जी अच्छा ना दे करीबी जो जान चुप है जिए चाफा प्या जी क्योंते ति पैसा चपाया है लेकिन सवाल अविन के रिवाल दो जार तेरा वी जदा नहांने आम आदमी बाटी बनाई सी कि अगर मेरे किसी व्यक्ति ते आरोब भी लगए लगए तो मैंने उसको निकाल दिया लेकिन दिली देविच उन्नों डिफेंड करते हैं ने तरशांदा है कि सिर्फ तेंदर जैन दोशी नहीं है कि चुरूर कुछ ना कुछ हिस्सा है अर्विंद गेजरी बालता है होल कहीं मंत्रियां ते भी गाज गेर सक दिया है आउन वाले समेच दिखो यह थे जिवे ना मानगे पता लगएगा मेरा थे एकन है अर्विंद गेजरी वाल खु कि उल्षी वजब तेंदर एकन हो रहीं है